हेलो एंड welcome. तो आज का हमारा टॉपिक है कि unacademy के लिए कैसा डेमो लेक्चर क्रिएट करें कि हमें फर्स्ट अटैम्प्ट में ही सक्सेस मिल जाए और हमारा डेमो जो है वो सक्सेसफुल हो और हम unacademy पे लेक्चरर बन जाएं। तो इसके लिए कुछ की पॉइंट्स हैं, उसे आपको ध्यान रखना है। सबसे पहला है कि आपको कोई ऐसा लोकेशन चुनना है जो कि नॉइजलेस हो। इसके लिए आप अपने रूम का फ़ैन बंद कर दें और भी कोई यदि नॉइज़ करने वाला चीज़ है तो उसे भी बंद कर दें। और बेहतर होगा कि आप लेक्चर को नाइट में रिकॉर्ड करें क्योंकि उस टाइम आवाज़ बहुत कम आ रहा होता है। आप अपने खिड़की, दरवाजे सभी चीज़ों को बंद कर लें। नेक्स्ट है loud speaking and confident speaking. आपको लाउड भी बोलना है और कॉन्फिडेंटली भी बोलना है। जब आप ये दोनों चीज़ को लाते हैं तो इससे क्या होता है कि आपका जो व्यूअर्स है वो आपके तरफ इंगेज्ड होते हैं, वो आप पे फेथ करने लगते हैं। जब आप कॉन्फिडेंटली बोलते हैं तो उन्हें लगता है कि हाँ ये फेथ किया जा सकता है। और जब आप खुद से डरे हुए होते हैं तो लगता है कि इन्हें खुद नहीं आ रहा है तो ये हमें क्या समझाएंगे। तो इसलिए आपको कॉन्फिडेंट बोलना है। नेक्स्ट है कि जितना हो सके आप पीपीटी, पीडीएफ वगैरह यूज़ कीजिए, क्योंकि वहाँ पे आपका जो हैंडराइटिंग है उसको लेके थोड़ा सा भी कमी को बर्दाश्त नहीं किया जाता है। वहाँ पे आपके लिए बेहतर होगा कि आप पीपीटी और पीडीएफ को यूज़ करें। हैंड रिटन नोट्स आप तभी यूज़ करें यदि आपका हैंडराइटिंग बहुत ही अच्छा हो। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है कि आप लेक्चर को डिलीवर करने से पहले उसे रिवाइज़ कर लें कि क्या-क्या हमने लेक्चर में ऐड किया है और एक माइंड मैप बनाएं कि किस तरह से हमें इसे डिलीवर करना है, सो that कि आप बीच में कंफ्यूज ना करें कि हम यहाँ पे क्या बोलेंगे, कौन सा टॉपिक को यहाँ पे कवर करेंगे। ऐसा नहीं होना चाहिए। आपको पहले ही क्लियर होना चाहिए कि इस टॉपिक के बाद ये टॉपिक कवर करना, ये टॉपिक में ये ये पॉइंट्स को ऐड करना। और साथ ही साथ एक बात यहाँ और ऐड करना चाहूँगा कि आपने जितना भी पीपीटी और पीडीएफ में लिखा है इसके अलावा भी कुछ कंटेंट्स आपको बोल के समझाना है। ऐसा ना हो कि आप जो भी पीपीटी और पीडीएफ में लिखे हैं उसे सिर्फ पढ़ रहे हैं, ऐसा नहीं करना है। unacademy एक रूल और फॉलो करती है सेवेंटी थर्टी का। अगर आप सेवेंटी परसेंट इंग्लिश और थर्टी परसेंट हिंदी बोलिए या फिर कोई रीजनल लैंग्वेज, या फिर सेवेंटी परसेंट रीजनल लैंग्वेज और थर्टी परसेंट इंग्लिश बोल सकते हैं। आइदर आप हंड्रेड परसेंट में भी जा सकते हैं, लेकिन यहाँ तक unacademy अपना रूल को फॉलो करती है। नेक्स्ट है कि क्या तीन मिनट में वीडियो लेक्चर को कंप्लीट करना ज़रूरी होता है जो भी आप टॉपिक को डिलीवर करना चाहते हैं? नहीं, ऐसा नहीं है। आप तीन मिनट में उस टॉपिक को कवर करें, कंप्लीट करें या नहीं करें, इससे बहुत ज़्यादा मैटर नहीं करता है। नेक्स्ट है कि आपको हाइलाइटर का यूज़ करना है। unacademy में हाइलाइटर का फीचर्स है, आप वहाँ पे कुछ लिख नहीं सकते हैं, बस आप हाईलाइट कर सकते हैं और हाईलाइट करते हुए यदि कुछ लिखना चाहें तो थोड़ा बहुत कुछ लिख सकते हैं। तो आपको हाईलाइटर का यूज़ करना है। इससे क्या होता है कि वीडियो इंगेजिंग बनता है और जो व्यूअर्स हैं वो आपका स्क्रीन को ज़्यादा देर तक देखते हैं। नहीं तो उन्हें लगता है कि अरे ये तो कंटेंट है, ये तो देख लिया, अब क्या देखना है इसमें, और वो पूरी तरह से वीडियो में इंगेज नहीं हो पाते हैं। नेक्स्ट है कि यदि कहीं रिक्वायर्ड होता है तो आप फिगर का यूज़ कीजिए। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन यदि रिक्वायर्ड है तो आप यूज़ कीजिए, इससे आपका लेक्चर और भी बढ़िया बनेगा।
और सबसे ज़रूरी पॉइंट आता है कि क्यों unacademy पे ट्यूटर क्यों बनना, हम क्यों यूट्यूब पे नहीं पढ़ा या फिर कहीं और क्यों नहीं पढ़ाएं। तो देखिए, unacademy में ट्यूटर बनने से आपको क्या-क्या फ़ायदा हो रहा है। सबसे पहला है कि आपको वहाँ पे सीरियस स्टूडेंट मिल जाते हैं। वहाँ पे जो भी लोग हैं वो यूट्यूब की तरह कॉमेडी वीडियो या फिर कोई एनिमेशन वीडियो देखने के लिए नहीं आए हैं, वो सारे के सारे लोग पढ़ने के लिए आए हैं। तो आपको एक सीरियस स्टूडेंट का प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है। नेक्स्ट है कि आपको एक गुड असिस्टेंस मिलता है। आपको unacademy में आप कोई भी क्वेश्चन देते हैं तो वो आप उससे कुछ पूछना चाहते हैं तो वो आपको तीन घंटे में रिप्लाई करता है, तो आपको एक अच्छा असिस्टेंट मिल जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है कि जो आपका पैशन है, यदि आपका पैशन है कि पढ़ाना है तो आप unacademy में बहुत अच्छा कर सकते हैं, और यदि नहीं है तो आप बहुत अच्छे नहीं कर पाएंगे। और यदि पैशनेट है तो वहाँ आपको कॉम्पिटिटिव इन्वायरमेंट भी दिखेगा, क्योंकि वहाँ हर टीचर जो हैं वो अपने पैशन को बढ़ाने में लगे हुए हैं। तो आपको वहाँ एक अच्छा इन्वायरमेंट मिलेगा, वहाँ पे आप अपने आप को एक्सपेंड कर सकते हैं। नेक्स्ट है कि आपका इम्प्रूव कर सकते हैं आप अपने स्किल को। आपको यहाँ पे क्यों हेल्प हो रहा है स्किल इम्प्रूवमेंट में? होता क्या है, आप यदि unacademy पे जाते हैं तो उनकी एक पूरी टीम बैठी हुई है जो कि आपको मेंटर करेगी कि आपको क्या करना है वीडियो में, आपके वीडियो में क्या कमी रह रही है, आपको वीडियो को कैसे इम्प्रूव करना है। नेक्स्ट है कि आपका जो स्टूडेंट्स है, जो आपका ऑडियंस है, उसके तक आपका बहुत ही अच्छा रीच बन जाता है। और साथ ही साथ unacademy जैसा आप काम करेंगे वैसा पे भी करती है। उसका जो पे स्ट्रक्चर है वो वेरी करते हुए रहता है। अभी नवंबर में उसका न्यू पे स्ट्रक्चर आया था, आप उसे देख सकते हैं जो नवंबर में उनका नोटिस आया था उसमें। और इन सब के साथ unacademy आपको बीच बीच में कुछ कुछ इंसेंटिव्स भेजते रहती है। जैसे यूट्यूब भी भेजता है आपको, कभी गोल्ड प्ले बटन देता है, कभी सिल्वर प्ले बटन देता है। तो unacademy भी वैसे भेजती है। सबसे पहले वो टी शर्ट भेजती है, और जैसे जैसे आप अपने आप को इम्प्रूव करेंगे वो भी आपको अलग अलग टाइप के गिफ्ट भेजते रहते हैं। तो ये सारा फ़ायदा है कि unacademy पे ट्यूटर क्यों बने और unacademy पे ट्यूटर कैसे बने। यदि आप अपना एक यूट्यूब चैनल बनाना चाहते हैं तो मेरा एडवाइस होगा कि आप सबसे पहले एक बार unacademy में ट्यूटर बने, क्योंकि वहाँ से आपको एक अच्छा स्किल मिलेगा। और जब आप उस स्किल को लेके आएंगे तो आपको पता चलेगा कि किस तरह से आपको वीडियो यूट्यूब पे क्रिएट करना है। देखिए, ये वो पीडीएफ है जो मैंने unacademy पे फर्स्ट टाइम डेमो देने के लिए प्रिपेयर किया था। तो इस तरह का आपको भी पीपीटी क्रिएट करना चाहिए, और इसके लिए आप अपने मोबाइल का टाइपिंग कीबोर्ड को यूज कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप वॉइस टाइपिंग को भी यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट है कि आप इसे बनाने के लिए डब्ल्यू पी एस का जो ऑफिस सिस्टम है उसे यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप गूगल डॉक्स का जो ऑफिस सिस्टम है उसे यूज़ कर सकते हैं। इन दोनों में से किसी को भी यूज़ करके आप इसे बना सकते हैं। आगे आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट करें, और चैनल से जुड़े रहने के लिए आप सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, और साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें।